आज भारत और न्यूजिलेंड के बीच खेली जाने वाली T20 मैच में एक अश्टार खिलाडी का डेब्यू हो सकता है एक खिलाडी चंद गेंदो में ही मैच का रुख बदल देता है दोस्तो खबर में क्या है कुछ इस वीडियो में आगे हम आपको बताने वाले हैं इससे पहले दोस्तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें दोस्तो भारत और न्यूजिलेंड के बीच पहला T20 मैच बारिश की वज़े से रध हो गया था अब दूसरा T20 मैच आज यानि 20 नमंबर को ओवल के मैदान में खेला जाएगा T20 वर्ल्ड कप 2022 में मिली हार को भूलाते हुए टीम इंडिया नहीं शुरुवात करना चाहेगी वही रोहिस सर्मा की गैर मजुद्गी में कप्तानी सम्हाल रहे हार्दिक पांडिया के लिए न्यूजिलेंड दौरा किसी अगनी परिच्छा से कम नहीं होगा हार्दिक पांडिया की कप्तानी में आज एक अश्टार खिलारी टीम इंडिया के लिए डेब्यू कर सकता है न्यूजिलेंड दौरे से रोहिस सर्मा और केल राहुल दोनों को ही अराम दे दिया गया है ऐसे में ओपनी के लिए सुमन गिल को मौका मिल सकता है गिल ने अभी तक भारत के लिए एक भी टी 20 मैच में डेब्यू नहीं किया है अब हार्दिक पांडिया की कप्तानी में उनकी किस्मत खुल सकती है गिल बहुत ही संदार फॉम में चल रहे हैं उनके पास वह काबिलियत है कि वह किसी भी गेंदबाजी आकरमन की धजिया उड़ा सकते है वह चंद गेंदों में ही मैच का रुक बदलने में काफी माहिर है दोस्तो सुमन गिल के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे किरप्या कोमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद